Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. The topic which is assigned to me is Blomstrand-Jorgensen chain theory. अब इस थ्योरी के अंदर हम क्या क्या चीज़ें डिस्कस करेंगे हम वो देख लेते हैं। अगर हम इसके कंटेंट्स की बात करें तो सबसे पहले हमारे पास आ जाती है इस थ्योरी की इंट्रोडक्शन। उसके बाद हम ये डिस्कस करेंगे कि इस थ्योरी को कब और किसने डिस्कवर किया। उसके बाद हम इसके पोस्टुलेट्स को डिस्कस करेंगे। Then हम कोबाल्ट कॉम्प्लेक्सेस के कुछ स्ट्रक्चर्स देखेंगे एंड the last one हम लिमिटेशन ऑफ थ्योरी को देखेंगे। अगर हम इसके इंट्रोडक्शन की बात करें तो हम पहले से ही जानते हैं कि coordination complex is the product जिसमें सेंट्रल मेटल एटम बाउंड हुआ होता है, अटैच हुआ होता है लिगेंड के साथ, उसको हम कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स कहते हैं। After the discovery of the coordination compound, the question arises, how can we draw the coordination compound structure? इसके लिए काफ़ी थ्योरीज भी बनाई गई जिन्होंने कोऑर्डिनेट कंपाउंड के स्ट्रक्चर्स को एक्सप्लेन किया, जिनमें सबसे पहली थ्योरी आ जाती है chain theory, then Werner's theory, उसके बाद Sedgwick theory, the next one is VBT जिसे हम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कहते हैं, उसके बाद crystal field theory CFT and the LFT which is the ligand field theory. First theory जो है वो है चेन थ्योरी और according to this theory central metal atom जो है वो लिगेंड के साथ अटैच होता है, but ligand is present in the form of chain. जैसा कि हम जानते हैं कि मेटल और लिगेंड जब कंबाइन होते हैं तो एक मेटल लिगेंड कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनता है, लेकिन इस फॉर्म में according to this theory ligand is present in the form of chain. Next one हम इसकी डिस्कवरी को देख लेते हैं कि इसको किसने और कब डिस्कवर किया। In the nineteenth century more complex structures are discovered और बहुत सी नंबर ऑफ थ्योरीज भी प्रपोज्ड हुई। मोस्ट सक्सेसफुल और वाइडली एक्सेप्टेड जो थ्योरी थी वो चेन थ्योरी थी, because chain theory जो थी वो बेसिक थ्योरी थी जिसकी बुनियाद के ऊपर बाकी थ्योरीज डिस्कवर हुई। अब हम देखते हैं कि इसको डिस्कवर किसने किया। Swedish chemist Christian William Blomstrand ने इसको मॉडिफाइड किया और मैट्स जोर्जेंसन ने इसे डेवलप किया 1869 में। ब्लॉमस्ट्रैंड का ताल्लुक यूनिवर्सिटी ऑफ स्वीडन से था। जोर्जेंसन ने बहुत से न्यूमरस कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाए चेन थ्योरी के लिए और ना सिर्फ उसने चेन थ्योरी के लिए बनाए बल्कि उसने वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी के लिए भी बहुत से स्ट्रक्चर्स बनाए।
नेक्स्ट हम इसके कुछ पोस्टुलेट्स डिस्कस कर लेते हैं। Postulates of chain theory. Blomstrand ने ये प्रपोज किया कि अमोनिया के मॉलिक्यूल आपस में इस तरह से लिंक होते हैं जैसे हाइड्रोकार्बन में कार्बन हाइड्रोजन के साथ कैटिनेशन करके एक चेन फॉर्म करता है, बिल्कुल इसी तरह अमोनिया के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ लिंक हुए होते हैं। अगर हम इन दोनों स्ट्रक्चर्स को देखें तो एक स्ट्रक्चर में हमें नज़र आ रहा है कि कोबाल्ट के साथ अमोनिया की पूरी चेन है, N H three bond N H three, और इन दी नेक्स्ट स्ट्रक्चर में हाइड्रोकार्बन्स का ये स्ट्रक्चर है जिसमें सी एच टू आपस में एक लिंक क्रिएट कर रहे हैं और इस लिंक को हमने चेन का नाम दिया है। इसी बुनियाद पर इस थ्योरी का नाम चेन थ्योरी रखा गया। इसके बाद ये क्वेश्चन अराइज हुआ कि एक वक्त में सेंट्रल एटम के साथ कितनी चेन्स अटैच हो सकती हैं, तो उसका जवाब नेक्स्ट पोस्टुलेट के अंदर जॉर्गेंसन ने और ब्लोमस्ट्रैंड ने दिया कि it depends upon the metal and its oxidation state, के एन एच थ्री के number of N H three molecules जो हैं मेटल के साथ हुए हुए वो इस बात के ऊपर डिपेंड करते हैं कि सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है। जितनी सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट होगी उतनी ही एन एच थ्री की चेन उस सेंट्रल मेटल एटम के साथ बॉन्ड करेगी। फॉर एग्जांपल कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री है तो हम इस फर्स्ट स्ट्रक्चर के अंदर देख सकते हैं कि इसने थ्री बॉन्डेड चेन्स क्रिएट की हुई हैं। नेक्स्ट जो था इसका पोस्टुलेट वो ये था कि जॉर्गेंसन ने ये बात प्रपोज की कि एटम्स और ग्रुप ऑफ एटम्स वही डिसोसिएट आयंस के अंदर होंगे जो कि डायरेक्टली बॉन्डेड नहीं होंगे। जॉर्गेंसन ने ये प्रपोज किया कि जो एटम्स एन एच थ्री के साथ अटैच होंगे, एन एच थ्री की चेन के साथ अटैच होंगे, वो इजीली डिसोसिएट कर जाएंगे, प्रेसिपिटेट आउट हो जाएंगे, और जो बॉन्डेड एटम्स मेटल के जो एटम मेटल आयन के साथ अटैच होगा वो डिसोसिएट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसका और सेंट्रल मेटल एटम का जो बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्ग होगा। जैसा कि हम जानते हैं कि कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो थ्री है, इसलिए वो थ्री डायरेक्ट बॉन्ड बनाएगा। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर हाइड्रोकार्बन्स एक दूसरे के साथ लिंक करके एक चेन क्रिएट करते हैं, बिल्कुल इसी तरह ये स्ट्रक्चर क्रिएट करेगा। नंबर ऑफ चेन जो होती है वो डिपेंड करती है valency of central metal atom की ऊपर।
लिगेंड और सेंट्रल मेटल एटम जो हैं दोनों अपनी वैलेंसी को सेटिस्फाई करते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कभी भी अपनी टेंडेंसी लूज़ नहीं करता जब उसे किसी भी सोल्यूशन के अंदर डिसॉल्व किया जाता है। ब्लॉमस्ट्रैंड और जोर्गेंसन ने इस बात को डिफरेंट कोबाल्ट कॉम्प्लेक्सेस के स्ट्रक्चर को लेते हुए प्रूव किया और प्रैक्टिकली भी करके दिखाया। अब हम कोबाल्ट कॉम्प्लेक्सेस के कुछ स्ट्रक्चर देखेंगे जिसे जॉर्जेंसन ने और ब्लॉमस्ट्रैंड ने प्रैक्टिकली प्रूव इस तरह किया था कि उन्होंने इन स्ट्रक्चर्स के अंदर, इन स्ट्रक्चर्स के अंदर उन्होंने सिल्वर नाइट्रेट ऐड किया था और ये देखा था कि कितने क्लोरीन आयन डाइसोसिएट होते हैं, प्रेसिपिटेट आउट हो जाते हैं। अगर हम फर्स्ट स्ट्रक्चर को देखें जिसका नाम है कोबाल्ट क्लोराइड हेक्सा अमाइन। अब इस स्ट्रक्चर के अंदर हम देख रहे हैं कि कोबाल्ट की हमें पता है कि ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो थ्री होती है और ये डायरेक्टली अटैच है एन एच थ्री के साथ और इसका सेकंड बॉन्ड भी अटैच है एन एच थ्री के साथ और थर्ड बॉन्ड भी इसका एन एच थ्री के साथ अटैच है, जबकि क्लोरीन कोबाल्ट से डिस्टेंस पर है। पहली क्लोरीन भी, दूसरी भी और तीसरी क्लोरीन भी कोबाल्ट से डिस्टेंस पर है, जिसकी वजह से ये तीनों क्लोरीन डाइसोसिएट हो जाती हैं, प्रेसिपिटेट आउट हो जाती हैं। क्योंकि हमने पहले पढ़ा है कि जो कोबाल्ट, ये बात हम पहले भी डिस्कस कर रहे हैं कि कोबाल्ट से जो आयंस डिस्टेंस पर होंगे वो इजीली प्रेसिपिटेट आउट हो जाएंगे, डाइसोसिएट हो जाएंगे, जबकि जो उसके साथ डायरेक्टली अटैच होंगे वो डाइसोसिएट नहीं होंगे। इसी तरह इसी स्ट्रक्चर के अंदर भी क्लोरीन, तीनों क्लोरीन जो है वो डिस्टेंस पर हैं, इसलिए ये प्रेसिपिटेट आउट हो जाएंगे और डाइसोसिएट भी हो जाएंगे। इसका मतलब कि इस पहले स्ट्रक्चर के अंदर हमारे पास रिएक्शन हो रहा है। अगर हम नेक्स्ट स्ट्रक्चर को देखें तो इसका नाम है कोबाल्ट क्लोराइड पेंटाअमाइन। इस स्ट्रक्चर के अंदर भी कोबाल्ट जो है हमें पता है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो थ्री है और फर्दर वो किसके साथ अटैच है, अमोनिया के साथ। सेकंड उसका बॉन्ड भी अमोनिया की चेन के साथ अटैच है और थर्ड वो डायरेक्टली अटैच है क्लोरीन के साथ। इसलिए हमें पता चलता है कि जो पहला और जो दूसरा बॉन्ड है उसके अंदर जो क्लोराइड आयन है वो डिस्टेंस पर मौजूद है, but in third third bond chloride ion जो है वो डायरेक्टली अटैच है, इसलिए ये वाला क्लोराइड आयन डाइसोसिएट नहीं होगा, जबकि ये दो क्लोराइड आयन डाइसोसिएट हो जाएंगे, प्रेसिपिटेट आउट हो जाएंगे। अब अगर हम थर्ड स्ट्रक्चर की बात करें तो इसके अंदर भी।
इसका नाम है कोबाल्ट क्लोराइड टेट्रामाइन। इसके अंदर भी हम देख रहे हैं कि जो कोबाल्ट है वो डायरेक्टली बाउंडेड है Cl के साथ। पहला बॉन्ड वो Cl के साथ डायरेक्टली बना रहा है, जबकि दूसरा बॉन्ड वो अमोनिया की चेन के साथ बना रहा है और जो तीसरा बॉन्ड है वो भी वो डायरेक्टली क्लोरीन के स्ट्रक्चर के साथ बना रहा है। इसलिए जो सेकंड चेन है उसके अंदर क्लोराइड आयन जो है वो डिस्टेंस पर मौजूद है, जिसकी वजह से ये डाइसोसिएट हो जाएगा, प्रेसिपिटेट आउट हो जाएगा और रिएक्शन हो जाएगा। अब अगर हम फोर्थ स्ट्रक्चर की बात करें तो इसका नाम है कोबाल्ट क्लोराइड ट्राई अमाइन स्ट्रक्चर। हमने पहले भी बात की है कि हम ये रिएक्शंस किस तरह से करते हैं कि हम एक फ्लास्क ले लेते हैं, उसके अंदर हम इसको ऐड करते हैं। इसको ऐड करने के बाद हम उसके अंदर सिल्वर नाइट्रेट ऐड करते हैं। सिल्वर नाइट्रेट ऐड करने के बाद हम ये देखते हैं कि अगर हमें टेस्ट ट्यूब के नीचे वाइट प्रेसिपिटेट शो होते हैं तो इट्स मीन के रिएक्शन हो गया है, और अगर नहीं शो होते तो इट्स मीन रिएक्शन नहीं हुआ। तो इस स्ट्रक्चर के अंदर भी हम बिल्कुल वैसे ही ऐसे करते हैं कि अगर हम इस स्ट्रक्चर को देखें तो इस स्ट्रक्चर के अंदर जो दो पहला बॉन्ड है वो कोबाल्ट जो है वो क्लोराइड के साथ बना रहा है, दूसरा बॉन्ड भी क्लोराइड के साथ डायरेक्टली बना रहा है। इट्स मीन ये दो बॉन्ड डायरेक्टली बॉन्डेड हैं, इसलिए ये दो क्लोराइड आयन डाइसोसिएट नहीं हो सकते। जबकि सेकंड में कोबाल्ट जो है वो अमोनिया के साथ बॉन्डेड है, अमोनिया की चेन के साथ बॉन्डेड है और क्लोराइड आयन डाइसोसिएट हो सकता है। लेकिन अगर जब हम इसका रिएक्शन करवाते हैं सिल्वर नाइट्रेट के साथ तो इसमें हमें रिज़ल्ट नो रिएक्शन शो होता है। असूल according to the this theory ये वाला क्लोराइड आयन भी डाइसोसिएट होना चाहिए था, क्योंकि हमने ये बात की थी कि क्लोराइड आयन जो है जो डिस्टेंस पे होगा कोबाल्ट से वो डाइसोसिएट हो जाएगा, जबकि जो डायरेक्टली बॉन्डेड होगा वो डाइसोसिएट नहीं होगा। लेकिन इसका जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो ये रिएक्शन नहीं होता। ये रिएक्शन क्यों नहीं होता, इस बात के ऊपर जॉर्जेंसन और ब्लॉमस्ट्रैंड ने भी बहुत ज़्यादा डिस्कस किया, लेकिन वो इस बात का कोई नतीजा ना निकाल सके। उसके बाद उन्होंने आखिरकार यही कह दिया कि ये जो लास्ट क्लोराइड आयन है ये इनएक्टिव होगा, इस वजह से ये डाइसोसिएट नहीं हुआ। वाई इट इज़ इनएक्टिव, ये प्रूफ कोई एक्चुअल प्रूफ नहीं था कि why chloride ion is not precipitate. इस तरह this structure was not explained by the Jorgensen.
नेक्स्ट हम इसी के ऊपर इसकी लिमिटेशंस देखेंगे। लिमिटेशंस यही थी, फर्स्ट लिमिटेशन इसकी यही थी कि Jorgensen does not find out the reason why there is no pipette in cobalt chloride triammine. और जो सेकंड थी वो ये थी, वो ये थी कि how nitrogen nitrogen bond link with each other, क्योंकि जब हम हाइड्रोकार्बन्स को देखते हैं तो उसके अंदर C H two C H two जो एक दूसरे के साथ लिंक हो रहे होते हैं, हर कार्बन की वैलेंसी चार होती है और वो अपनी वैलेंसी को सेटिस्फाई करता है। लेकिन अगर हम इसके स्ट्रक्चर्स को देखें तो N H three, N H three आपस में अटैच है, लेकिन एन एच थ्री की वैलेंसी फोर होती है, लेकिन अकॉर्डिंग टू दी स्ट्रक्चर इसकी वैलेंसी, इसकी वैलेंसी शो नहीं हो रही। तो इस थ्योरी की लिमिटेशन यही थी कि जोर्गेनसन इस स्ट्रक्चर को डिफ़ाइन नहीं कर पाया, कोबाल्ट क्लोराइड ट्राइअमाइन के स्ट्रक्चर को डिफ़ाइन नहीं कर पाया कि why there is no pipette is formed in this structure. और सेकंड उसकी ये थी कि how nitrogen nitrogen bond link with each other, के जैसे हमने पहले स्टार्ट में कहा था कि नाइट्रोजन नाइट्रोजन के जो बॉन्ड हैं वो आपस में सेम इस तरह लिंक करते हैं जैसे कि हाइड्रोकार्बन्स लिंक करते हैं, लेकिन इस स्ट्रक्चर के मुताबिक इसकी वैलेंसी पूरी नहीं हो रही, तो it's mean कि ये भी एक लिमिटेशन थी। इसकी बिना के ऊपर ये थ्योरी डिस्प्रूव की गई और इस थ्योरी के अंदर इस थ्योरी की इस थ्योरी को डिस्प्रूव किया गया और next theory Werner theory discover हुई। लेकिन ये बात बरहक है कि, कि बाकी थ्योरीज की बेस चेन थ्योरी के ऊपर थी। This is the end of my topic, and if you have any question regarding this topic then you can ask me in the comment section. Thank you.